वेलकम तू माय चानल तो आज के टेरो रीडिंग का टॉपिक है वूँ वूंच्ट तू मैरी यू वह आपसे शादी करने में इंट्रस्टेड है ठीक है तो यहां पर यह एक पिककार्ड रीडिंग है यहां पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं पाइल नमबर वन पाइल नमब पाइल नमबर टू है आप इस इमिज से चूज कर सकते है या आपने जोरिक साइन से चूज कर सकते है पाइल नमबर वन अगर आपने इस इमिज को चूज किया या फिर आपका जोरिक साइन इसम से आता है तो चलिए देखते हैं कौन जो है वो आप से शादी करने में इंट तो spiritual awakening है wisdom आ रही है यहाँ पर नेक्स्ट आ रहा है knight of coins वोगो energy है और नेक्स्ट आ रहा है two of cups तो यहाँ पर बहुत positive cards आएं कुछ और cards देख लेते हैं फिर मैं आपको बताती हूँ next आ रहा है integration temperance का card है sagittarius energy है next आ रहा है ten of coins तो यहाँ पर जो है एक foundation create हो रही है next आ रहा है nine of pentacles next आ रहा है two of pentacles और next आ रहा है हमारे पास the devil okay conditioning energy है तो यहाँ पर जो है जो भी यह person हो चाहे male हो चाहे female हो अपने gender से resonate करना तो यह person जो है वो आपको अपनी wish fulfillment मानते हैं आपके लिए अगर आप किसी से already relationship में हो तो यह वो person है और अगर आप relationship में नहीं हो single हो और ज्यादा तर लोग जो है वो single ही होंगे तो भी यह person जो है आपकी तरफ romantically आना चाहेंगे एक commitment के through इस तरीके से जैसे यहाँ पर justice का काड़ा है तो यह जो है आपके life में जो आपने अच्छा कर्मा किया है किसी भी कारण से हुआ हो जो भी आपने अभी तक की life जी है या आपके past life के जो अच्छे कर्म है उसका जो reward है वो आपको इस इंसान के through मिलेगा यहाँ पर जो है इश्वर जो है वो आपको एक blessing देना चाहते है आपके friend के रूप में यह हो सकते हैं जो आपके जो है best friend हो लेकिन फिर जो है वो आपके spouse बन जाए या फिर जो है कोई secret admirer है या फिर यह भी हो सकता है कि आपके arrange marriage हो और यह इंसान भी जो है वो आपके past life से आ रहा है तो वो जो है आपसे शादी करने में interested है तो अभी तक जो है यह सारी चीजे जो है आपके सामने hidden होंगी आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं तो नहीं जानता हूँ या जानती हूँ किसी को याद नहीं होता अपनी past life लेकिन आपका past life का अच्छे कर्मों की वज़े से यह इंसान आपसे टकराएंगे situation यह होगी कि अभी तक यह आपसे जो है आपकी life में नहीं आए हैं जादा तर cases में और अगर जैसे मैंने कहा अगर आप किसी से relationship में हो और solid commitment वाले relationship में जाना चाहरे हूँ है player energy की बात नहीं कर रही हूँ जहाँ पर आपकी emotional और spiritual connection यहाँ पर एक दूसरे से exchange हो रहा है तो वहाँ पर जो है यह person आपके spouse बनेंगे चाहे वो male हो चाहे वो female हो ठीक है तो पहले तो यह energy समझ लो नेक्स टार है Empress का गाड़ा है तो Empress जो है पर टॉरस energy को दिखाता है आपकी caring loving gentle side को या sweetheart वाली energy को जो है यह इंसान बहुत जादा पसंद करते हैं और आप भी उन्हें इसले ही पसंद करते हूँ तो ऐसा नहीं है आप दोनों के एक dual nature है जैसे मैं समझाना चाहती हूँ थोड़ा सा elaborate कर रही हूँ कि आप समाज के सामने तो जो है वो काफी ज़्यादा strict sassiness और attractiveness है या एक practical approach की situation दिखाते हो लेकिन आपका दिल जो है जो आपका अंदर से जो मन है वो बहुत ज़्यादा गाड करते हो और ये person भी अपने आपको protect करते हैं लोगों के सामने लेकिन आप दोनों की energies जो है वो यहाँ पे exchange हो रही है कि आप लोग straight forward एक दूसरे से बातचीत कर रहे हो और एक दूसरे को अपना रहे हो accept कर रहे हो तो ऐसी energy और soul से accept कर रहे हो जातर cases में जैसे सिर्फ example ले रही हूं जातर cases में लोग जो है पहले इस चीज़ को लेकर चलते हैं कि या relationship में घुस रहा हूं या घुस रही हूं तो वह emotions से जादा जो है एक कुछ पाने की इच्छा में चाहे हो लस्ट हो चाहे हो पैसा हो चाहे हो लोगों को दिखाना हो यार मेरी तो बंदी बहु सुन्दर है मैं एक local language यूज कर रही हूं जो मैं usually नहीं करती हूं लेकिन लोग ऐसे बोलते हैं वो चीज नहीं है यहां पर यहां पर energy exchange हो रहा है आप दोनों को पता चल जाएगा कि आप दोनों की spiritualness जो है या soulful जो love है वो यहां पर मिल रहा है आपको उनके साथ शांती र रहेगा यह नहीं है कि मन भाग रहा है या आइसक्रीम खाले या यह कर ले या वो कर ले दोनों के मन में ही ऐसी चीज आ रही है वो जो है इनसान आपसे शादी करेगा इस तरीके की energy और आपकी married life जो भी यह पाइल देख रहा है उसकी married life जो है बहुत अच्छी रहने वाली है physically भी emotionally भी spiritually भी क्योंकि यहां पर आपके past life के कर्मा जो है वो आपको मिल रहे है अभी तक नहीं मिले हैं आने वाले समय में मिल जाएंगे क्योंकि हर एक का इंसान का जो एक background है या age है या birth चाटा है वो सबका अलग-अलग होता है लेकि जो भी यह पाइल देख रहे हैं उनको जो है यह चीज मिल रही है नेक्स्ट आरा hangman की situation आई है spiritual awakening है जो चीज सोच रहे हो समाज को देखकर डर भी लगता है या समाज तो ऐसा हो रहा है और मुझे जो ऐसा इंसान चाहिए क्या वो मुझे मिल भी पाएगा एक question mark है मन में लेकिन यहां पे आपको वो मिल रह है क्योंकि वो पास्ट लाइफ के कर्मा या इस लाइफ के कर्मा जो है वह आपके add-on हो के आपको reward मिल रहा है तभी मैं आपको यह कह रही हूं नेक्स्ट आरा night of coins के energy वोगो energy धीरे धीरे जो है आप दोनों की mutual understanding बढ़ेगी कोई ऐसी चीज नहीं है कि बही चार दिन में ज रमजोगे friendship create करोगे और mutual जो understanding है जो life की या values की जो inner core values होती है कि आपके लिए फैमिली important है उसके लिए फैमिली important है तो हमारा जो एक main values है वो family importance रखता है या बच्चा important है तो वो भी जो है वो चीज है यह नहीं कि ऐसे माबाब बन गए कि बच्चे की तरफ ध्यानी नहीं और ऐसा नहीं है कि को लोग सोचते हैं कि हर माबाब बहुत अच्छे हैं मैं किसी को criticize नहीं करनी हूँ जाता लोग जो है वो parents बहुत अच्छे होते हैं बट कुछ ऐसे percentage भी होते हैं जो बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं उन्हें अपने ही जो है मैं कहना नहीं चाहती ह रास रंग से फुरसत नहीं होती है अपनी ही gossip से अपने ही पैसे से अपनी ही ego से फुरसत नहीं होती है कि वो बच्चे की बात ही सुन ले कि भई उसको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए और जारता लोग ऐसे नहीं होते हैं parents बहुत अच्छे होते हैं उनकी respect हमेशा करनी चा ऐसा नहीं है कि आप लोग जो है वो अपनी life को नहीं जियोगे या फिर जो है ऐसा लगेगा कि husband wife जो है वो उसे parents बनके रहागे ऐसा नहीं है two of cups की energy है आप दोनों एक दूसरे के लिए lovers की तरीके से feel करोगे आपकी arrange marriage हो love marriage हो किसी भी तरीके की चीज हो यहां पर जो है वो अपनी life में accept कर रहे हो वो यह वो चीज नहीं है कि गलत तरीके के crime cases कर रहे है या ऐसा हो रहा है जो आजकल बहुत चल रहा है नहीं होना चाहिए वो चीज भी लेकिन ऐसा है नहीं आप आपको जो है उस तरीके का इंसान मिल रहा है जो आपके मन की जो situation है वो समझ सके और जाता है कि complete कर रहे हो ठीक है और वो यह चीज नहीं कि आपके कि सास्त माइश नए यह पर यंघ्यंग आई है वही चीज है कि balance कर रहे हो एक-दूसरे को अपने कर्मा को balance कर हो अपनी जो लाव लाइज में हैं पिजिकल लाइफ है पिल्कुल भी नहीं हैने ने टेन नेरनजी के नर्जी है और से बूर्ड देखाता है आपका पेनली लाइफ माईफ है तो फॉर्डollar सिल्सक्तों ये है कि उसके बाहर आपका वर्ड नहीं है या आप बना नहीं रहे हो काम नहीं कर रहे हो ऐसा कुछ मिनी है लेकिन जारतार प्रियोरिटी जो है वो आपकी फैमली के तरफ रहेगी आप दोनों के लभी-डभी वाली situation को enjoy करोगी नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ पेंटेकल्स के इनर्जी है तो नाइन ऑफ पेंटेकल्स जो है हाई़्ली फानैश्यल इन्डिपेंड्डननट को दिखाता है आप भी इन्डिपेंडेंट हो वह लगेंगी कि वो जो है अच्छी तरीकी से पक जाएंगे तभी जो है उसमें अच्छी मिठास आएगी ये वो सिस्टम नहीं है जो आजकल चल रहा है कि इंजेक्शन दे के और जो है सिर्फ कारबाइड लगा के फल को जो है पका लिया जाता है और जो है मार्किट में बिखने आ जाता है मैं उसकी बात नहीं कर रही हूँ मैं metaphorically बात कर रही हूँ कि जितना भी समय लगता है एक फल को पकने में वो जो एक अच्छी मिठास लेकर जो quality लेकर जो है वो आता है वो जो फल है अपने आप जो गिर जाता है पेड से वो वाली जो situation है वो आप लोगों के बीच में लव जो है वो create होगा next आरा two of pentacles के energy तो moment to moment है धीरे धीरे चीजे बढ़ेंगी ना आप जल्दबाजी करोगे ना वो जल्दबाजी करेंगे तो इस तरीगे की चीज यहाँ पर आ रही है आप लोग balance कर रहे हो situations को multiple चीजों को भी balance करोगे family भी balance कर रहे हो work place को भी balance कर रहे हो आप लोग ही जो है वो decide करोगे कि आपको कब शादी करनी है किस तरीके से शादी करनी है ऐसी चीज है कोई जल्दबाजी वाली situation नहीं है यहाँ पर next आरा devil का काड़ा है devil जो है obsession को दिखाता है इसको जो है कई लोग negative sense में भी लेते हैं लेकिन जो आपकी positive और negative side है उसको भ कोई man हो या woman हो आप लोग love one से बहुत जादा प्यार करते हैं सबी करते हैं मैं भी करते हूं ठीक है लेकिन हमारा जो nature है वो कई बारी ऐसा भी हो जाता है aggressive भी हो जाता है कि हम इतने जादा over protective या over controlling हो जाते हैं जो हमने अपने ही relationship को खराब करने लग जाते हैं तो ऐसी energy न पूर नहीं जाने देंगे आप एक दूसरे के साथ adjustment कर लोगे और इस तरीके से करोगे कि आपको खुद नहीं लगेगा कि जैसे पानी होता है वो glass में डालो तो glass की shape बन जाती है किसी और बरतन में डालो तो वो किसी और बरतन की तरीके सो जाता है उसी तरीके से आप अपन अच्छी रहेगी उसको टीवी या फिल्म से जो है compare मत करना टीवी या फिल्म में जो है वो सिर्फ entertainment purpose के थूँ पैसे कमाने के थूँ ये सब चीजे बनाई जाती है और जो कि कुछ हद तक गलत नहीं है मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि उससे भी किसी की रोजी रोटी चल होंगे passionate heart है तो जो कह सकते intimate life जो है वो passion के साथ रहेगी और नेक्स्ट आरा healing आ रही है यहाँ पर cards में भी मुझे देख रहा है और याद भी हो गए है और वो massage करेंगे आपको एक tantric sex वाली जो situation है वो आप दोनों के बीच में बनेगी तो चलिए देखते हैं love cards क्या कहते है पहला आरा है friendship, nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve तो यहाँ पर friendship जो है वो इस तरीके की बन जाएगी कि आपको कभी जैसे मैंने कहा कि आप lovers की तरीके से ही behave करोगे एक दूसरे के साथ आपको कभी ऐसा लगेगा ही नहीं कि हम husband wife है typical husband wife है नहीं आपको friendship की तरीके से lovers की तरीके से ही तो यहाँ पर transformation हो रही है बड़े बड़े changes आएंगे आपकी life में और वो अच्छे के लिए आएंगे ठीक है next आ रहे है healing imagine yourself and your beloved surrounded by light feel your relationship being healed this very moment तो आपकी healing हो रही है soul की healing हो रहे है जैसे मैंने कहा tantric sex वाली energy है यहाँ पर और आप दोनों ही past life से जो है आ रहे हो इस तरीके की energy में महसूस करोगे जो मैंने कहा कि सुकून महसूस करोगे वो energy यहाँ पर है तो चलिए देखते हैं इस energy से लेटेट को charms और यह आपके secret admirer होंगे ठीक है तो यहाँ पर एक लियो energy आई है sun moon और राइजिंग हो सकता है नेक्स्ट आ रहा हमिंग बर्ड है तो wealth है prosperity है friendship है loving nature है नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर angel का feather आए आप दोनों ही जो है spiritual हो और उसी तरीके से आपको reward मिल रहा है नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर जो है पाइसिस energy आई है crane आया है तो यहाँ पर जो है आपकी जो dreams है illusions है आपको इनके dream आएंगे उनको आपके dream आएंगे तो ऐसी energy है यहाँ पर शुरुआत में और धीरे धीरे जो है आप लोगों के बीचे bonding create हो जाएगी नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर फ्लार आया है तो फ्ला बाजकल का नेक्स्ट आ रहा है truly madly deeply savage garden का बहुत अच्छे songs आये हैं नेक्स्ट आ रहा है सोच लिया राधे शाम का देख लेना कौन सा गाना है नेक्स्ट आ रहा है I knew I loved you savage garden का you are still the one श्वैना ट्वैन का मैं यहाँ हूँ वीर जारा मुवी का नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए एनना सोना ओके जानू मुवी का तो इस तरीकी की गाने जो है वो आपको dedicate करना चाहेंगे या इस तरीकी की feelings जो है वो आपके लिए रखना चाहेंगे तो चलिए सोच लीजिए अपना random question मैं answers निकाल रही हूँ वान इयर तो वान इयर में हो सकता है जो भी आपने question पूछा है उसको अपने हिसाब से interpret करना ठीक है नेक्स आरा have patience, take action और नेक्स आरा let go तो यहाँ पर जो है इस तरीके की energies आ रही है तो pile number one यह थी आपकी reading उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरा content readings और energies अच्छी लग रही है तो please इस channel को like करें, share करें, subscribe करें, thank you number two अगर आपने इस image को choose किया या फिर आपको zodiac sign इस पे से आता है तो चलिए देखते हैं कौन जो है वापसे शादी करने में interested है 10 of coins शुरुआत बहुत अच्छी हुई है foundation है यहां पर next देख लेते हैं magician heavy mercury आ रही है वह आपको manifest करना चाहते हैं अपने life में next आरा knight of swords Libra Aquarius Gemini की energy है next आरा ace of swords Gemini की energy है Libra की energy और Aquarius next आरा wheel of fortune आपको अपने destiny मानते है lucky charm मानते है next देख लेते है new vision hangman की situation आई है next आरा the master spiritual master next आरा two of cups friendliness next आरा the chariot awareness की बात आई है और next आरा king of cups तो यह जो है आप उनको जानते हो वो आपको जानते है यह आपके family friend हो सकते हैं ठीक है या फिर यह भी हो सकता है कि extended family के through मिले हूँ जैसे मैं example देती हूँ जैसे मालो आपके भावी है तो भावी के जो कोई दूर के रिष्टदार के भाई हो तो उनकी जो है family से जो है आपका रिष्टा जुड़ जाए तो इस तरीके की energy है ठीक है तो यह जो है आपके family में या friend circle में ही आते है या family friend की through ही आते है तो यहाँ पर 10 of coins देख रहा है foundation है आप इनसे मिले हो वो भी आपसे मिले हैं यहाँ पर जो है हसी मजाग बहुत जादा होता होगा आपकी family में भी उनकी family में भी तो इस तरीके की energy है यहाँ पर जो हो सकता है आप लोग बातचीत कर रहे हैं तो relationship में होगे लेकि यहाँ फिर जो है वो family friend कह सकते हैं कि जैसे बहुत सालों से आपके father या उनके father जो है वो एक ही business में काम कर रहे हैं या एक ही जो है वो टेक्निकल लाइन में काम कर रहे हैं यहाँ तो उस तरीके से आप लोग एक दूसरे कोश जानते हो तो यहाँ पर जो है उस इंसान से आ एकदम से आपको ओफर दे देंगे नहीं सोचेंगे समझेंगे उसके बाद आगे बढ़ना चाहते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स हैं और वो आपको एक ट्रोफी वाइफ या ट्रोफी हस्बंड की तरीके से देखते हैं उन्हें ऐसा लग कि धोकदड़ी हो जाएगी इस तरीके से मैं कहना चाहती हूँ ठीक है या फिर जो है आप एक दूसरे को अच्छा बुरा हर तरीके से जानते हो तो यहां पर जो है आप लोगों के बीच में भी अच्छी बॉंडिंग है तो क्यों न रिष्टा ही बन जाए तो ऐसी एनरज इस तरीके की अनरजी यहां पर आ रही है कि वो जो है आपकी तरफ तेजी से आगे बढ़ना चाहते है कि रिलेशेशिप जो है वो कमिट्मेंट में तेजी से हो जाए ऐसी एनरजी है नेक्स आरा एस और सोर्स की एनरजी जो है वो तुरुत को दिखाती है एक सही एप्रोच को दिखाती है तो जो दिमाग में चल रहा है चाहे आपके चल रहा हो चाहे आपके पेरेंट्स के चल रहा हो तो वो जो है जो भी उलजन चल रही है उसको जो है वो कट आफ करना चाहते है कि मेरा बच्चा खुश भी रहेगा या नहीं रहेगा या कुछ और किसी स्वार्ट से तो नहीं आ रहा है तो उन सब के जवाब जो है वो आप लोगों को मिल रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है कोई भी नेगटिव यहाँ पे एनर्जी नहीं है तो उन सारी चीजों को जो है मिंटल क्लारिटी को करके जो है आप लोग आगे बढ़ोगे एक्स टारा वील ओ फॉर्चुन तो वील ओ फॉर्चुन जो है आपकी लख है डेस्टिनी है तो मुझे यहाँ पर जालता लोगों के लिए फैमली फ्रेंड दिख वह चाहिए तरीके से खोते हैं वह जो है आपसे शादी करने की इंट्रस्टेड में उनके पेरेंस भी जो है वह आप में इंट्रस्टेड है इस तरीके से नेक्स्ट आरा निउव विजन हांग मन की सिचुएशन है स्पिरिट्ट्ट वेकनिंग है यहां पर तो वेकनिंग जो है वो अंदर से आ रही है, ऐसी चीज नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ किसी स्वार्थ के वश काम कर रहे हैं, नहीं, अंदर से मन कह रहा है कि ये बच्चा जो है चाहे लड़की हो, चाहे लड़का हो, मेरे घर के लिए ठीक है, तो इस तरीके से जो एक foundation जैसे पहला काड़ी foundation का आया 10 of points की energy आया है कि परिवार बनाने के लिए लायक है यह नहीं कि बुज़ुर्गों का अपमान कर रहा है या फिर अपने आपी बहुत कुछ कर रहा है तो इस तरीके की energy यहां पर आ रही है next आ रहा है the master spiritual master है आप बहुत जादा spiritual हो यह person बहुत जादा spiritual है तो दोनों की जो values है core values है वो लगबख same होंगी तो उनके लिए भी family important होगी आपके लिए family important होगी जो आपके शौक होंगे या hobbies होंगी वो उनकी होंगी और आपने भी जो है time spend किया होगा तो ऐसी energy आ रही है next आ रहा है two of cups की energy friendliness है तो यहां पर two of cups की energy आपके friend circle में तो वो आ ही गए लेकिन आप में जो differences भी है उसको भी जहाँ अच्छे से adjust कर लेने की इच्छा है तो soulmate card है एक दूसरे के प्रती एक दूसरे को अच्छी तरीके से समझने की इच्छा है और काफी हद तक आप लोग समझते भी होगे next आ रहा है यहां पर chariot का card है तो chariot जो है वो awareness को भी दिखाता है जो भी मन में उथल पुथल चल रही है उसको जो है वो सही तरीके से आगे बढ़ने के लिए कहा जा रहा है और आप दोनों ही आगे बढ़ रहे हैं यहां पर parents का भी आपको proper support मिल रहा है और आप दोनों भी जो है एक दूसरे के साथ आना चाहते हो next star है king of cups के energy है तो अगर वो male है तो उनके मन में आपके लिए बहुत जादा deeper feelings है और अगर वो female भी है तो भी जो है उनके मन में आपको पसंद करने की इच्छा हमेशा से रही है तो ऐसी चीज नहीं है कि आपको जो है unexpectedly वो पसंद करवाया जा रहा या force किया जा रहा नहीं बचपन से जो है आपको कही ना कहीं एक दूसरी के प्रती liking थी as a person as a husband and wife और या फिर as a lover ठीक है तो ऐसी energy यहाँ पर आ रही है वो लोग जो है वो आप में interested है marriage के लिए चले देखते हैं love cards क्या कहते हैं तो पहला यह आया है तो यहाँ पर deeply जो है sexual feelings है next आ रहा है यहाँ पर आपको गले लगाने की इच्छा है और next भी यह couple का ही card आया है तो यहाँ है passionate heart है passion जो है वो एक हर तरीके का है एक emotional passion है एक physical passion है और एक दूसरे को पाने की इच्छा है तो इस तरीके की energy है चले देखते हैं love cards क्या कहते है passion a magnetic and seductive quality surrounds you at present enjoy it तो enjoy करने की इच्छा है कुछ जैसे seductive thoughts भी है उनके मन में next आरा power you instinctively know what is right for you and you have the power to say no or to walk away at any time तो आपके पास power है आपको इस situation को accept करना है या नहीं करना है तो आपके पास जल्द ही जो है वो प्रपो proposal आने वाला है उनके parents की तरफ से या आपके parents की तरफ से या फिर ये person जो है वो आपको प्रपोज करना चाहते है नेक्स आरा romance क्यूपर zero strike तो यहां पर romance जो है वो proper potential है कि यहां पर romance जो है वो create हो जाएगा तो चलिए देखते हैं इस energy से रिलेटर को charms तो यहां पर जो है एक लीफ आइए autumn season में एक काम बन रहा है तो हो सकता है अब जो है autumn season लगभग चला ही गया है तो आने वाले autumn season बें यह काम बन सकता है आपको कोई ऐसे पसंद कर रहा है और आपको पता ही नहीं है नेक्स आरे यहाँ पर राइनो आया है determination को courage को दिखाया जाता है तो आप काफी ज़्यादा determined हो कि आपको जो है एक सही तरीके का partner चाहिए ऐसा नहीं कि wishy-washy हो या फिर जो है वो आपकी तरफ responsibility ना रिभाय तो ऐसी energy है नेक्स आरे आप इस spiritual connection है तो आप दोनों का spiritual connection है इस वज़े से भी ऐसी चीज़े बन जाएंगी और अपने आप जो है यह चीज़े बनेंगी इसमें आपको कुछ करने ही जुरूरत नहीं है चले देखते हैं उनकी तब से love lyrics पहला आया है सेक्स विद यू रहाना तो ऐसी energy भी है उनके मन में नेक्स आ रहा है more than words extreme नेक्स आ रहा है बारिश की जाए बी प्राक का नेक्स आ रहा है truly madly deeply savage garden का नेक्स आ रहा है मधोश दिल की धड़कन जब प्यार किसी से होता है नेक्स आ रहा है नेक्स आ रहा है फिसल जातू और नेक्स आ रहा है जीने लगा हूँ रमया वस्तावया का तो इस तरीके के गाने या feelings जो है वो आपके लिए feel करते हैं चलिए सोच लीचे अपने random question में answers निकाल रही हूँ येस येस तो यहाँ पर answer जो है वो येस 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 आ रहा है नेक्स आ रहा है रिमेन positive नेक्स आ रहा है go see an expert और नेक्स आ रहा है यहाँ पर meditation brings answer तो यहाँ पर जो है आपको इस तरीके के answers भी मिल रहे हैं तो pile no.2 ये थी आपकी reading उमीद करते हूँ आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरा content, readings और energies अच्छी लग रही है तो प्लीज इस चानल को like करे, share क subscribe करे, thank you.